राजस्तान के मुख्यमंतरी अशोग गहलोत के मुश्किल बढ़ेगी या नहीं ये आज कोट के फैसले सित्ताय होगा आज दिली की रावजविन्य कोट ये फैसला सुनाएगी कि सीम गहलोत को मानहानी मामले में समन भेजा जाएगा या नहीं दिली को जिला बनाय जाए दर असल अशोग गहलोत ने बीटी 21 स्वरवरी को बयान दिया था कि संजीवनी घोटाले में गजेंद सिंग के माबाप पत्नी साइद पूरा परिवार शामल है इस घटना से पहले भी दोनों नेताओं के बीच लगतार बयान बाजी होती आ रही थी गहलोत का संजीवनी घोटाले से जुड़ा बयान आने के बाद शेखावत ने मानहानी का केस दायर कर दिया था और उनके परिवार के बारे में दिये गए बयान को आधार बनाया था मानहानी केस को लेकर स्यम अशोक गहलोत ने भी गजेंद सिंग से खावत पर हमला बोला था गहलोत ने कहा था कि पूरा घोटाला कागजों पर है गजेंद सिंग के मानहानी केस का स्वागत है मामले में पिछली सुनवाई के दौरान कोट ने समझ जारी करने को लेकर फैसला सुरक्षित रख लिया था अब सीम को समझ जारी होगा या नहीं ये आज रावजवन्य कोट के फैसले से तै होगा